Hello everyone, welcome to Stepping Success and you are listening to Gazzal Rohila. इस वीडियो में हम discuss करेंगे KBS इंट्रिव्यू से related और ये part 1 है जिसमें हम बात करेंगे about KBS. Friends, इससे पहले एक वीडियो बनाई थी मैंने जिसमें हमने 12 चीजों की बात की थी कि हम अगर वो 12 बेसिक चीजें भी पता कर लें, इंट्रिव्यू पर जाने से पहले तो इनफ होगा और वो चीजें ऐसी हैं जो पता होनी ही चाहिए तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आईए स्टार्ट करते हैं. और वैसे भी अगर हम किस चीज के लिए जा रहे हैं, के वीस में एज टीचर बनने हम जा रहे हैं, तो उससे पहले उसके बारे में हमें पता होना चाहिए, उसका एक्जाम क्लियर किया हमने, उसके लिए इंट्रव्यू के लिए जा रहे हैं, वहां जॉब पाने जा रहे है तो at least उसके बारे में minimum knowledge तो होनी ही चाहिए तो इसलिए मेरा first point यही था कि about KVS हमें पता होना चाहिए तो उसी की यह video है So let's start KVS जो की full form है केंद्रिय विद्याले संगठन First point है कि केंद्रिय विद्याले was found as a system in 1963 under the name Central School Later it was changed into KVS तो पहले इसका नाम Central School सा बाद में change करके KVS हो गया था और KVS जो start हुआ था वो हुआ था 1963 में 1963 में KVS जो हैं वो start हुए थे अब है principal objective यह school क्यों खोले गए KVS जो school से उनको खोलने का क्या reason था क्या purpose हा कि यह school खोले गए तो सबसे पहले तो to cater to the educational need of children of armed forces personal armed forces से यहां मतलब है आर्मी के बच्चों से आर्मी में जो इंडियन आर्मी में जो काम करते हैं लोग वहां पर तो उनके बच्चों जो आर्मी के person है उनका हर 3 years के बाद transfer होता है तो उन बच्चों की educational needs को देखते हुए यह जो हैं KVS खोले गए ताकि उन बच्चों की studies को हाम न हो वो जब एक state से दूसरे जगे transfer हो तो उनको कोई उनकी study को हाम न हो तो इसलिए वो schools खोले गए तो वही बात है जब पूरे states में अलग-अलग states में बच्चे जाएंगे तो अलग-अलग states के culture को, अलग-अलग states की language को वो सीखेंगे तो उनके अंदर एक sense of Indianness आएगी भारतियता की भावना आएगी कि वो इतने सारे states की culture को, language को, सब चीजों को सीखेंगे तो national integration और Indianness की भावना उनके अंदर आएगी तो ये दो परपस्ते केवीज को खोलने के next is, केवीज is affiliated to CBSE since its inception तो starting से ही केवीज जो है CBSE से affiliated है और NCRT curriculum को follow करता है it comprises 1199 schools in India including three branches in abroad 1199 schools है total जिसमें से three branches इसकी out of India भी है तो यहाँ पर पहला है काटमांडू जो की नेपाल में है तहरान, इरान का है और मॉस्को रशिया में तो ये three schools हैं केवीज के जो out of India भी है तो ये जो बाहर के तीनों schools हैं ये Indian embassy staff जो Indians हैं बाहर गए हुए हैं उनके बच्चों के educational leads को देखते हुए खोले गए हैं तो अभी point 2 में जो इसका objective वाला point था उसमें हम यही बात करे थे कि जब एक location से दूसरी location पर जो है government employees जाते हैं तो उनके बच्चों के educational leads को हाम न हो इसलिए वहाँ पर uniform curriculum uniform curriculum से मतलब है कि एक जैसा curriculum तो हर केवी में किसी भी state का केवी हो वहाँ पर एक जैसी पढ़ाई एक जैसी curricular activities, co-curricular activities और curriculum सारा same चलता है ताकि वो mid of the session में अगर parents का transfer हो जाता है तो उस बच्चे की study को कोई हाम न हो अगर वो दूसरी जगे जाके admission केवी में लेता है तो वही जहां से उसने छोड़ा है वहाँ पर वही से next start हो जाएगा तो ये educational leads को देखते हैं केवी के जो है उन बच्चों के next है संस्कृत is compulsory for six to eight तो संस्कृत एक language है ठीक है त्री language हो गई है तो हिंदी इंगलिश तो है संस्कृत भी एक compulsory language है six to eight के बच्चों के लिए केवीज में Children of KV employs SCST students and girls who are their parents only child are exempted from tuition fees तो KV के बच्चों की SCST students की या girls की जो की अपने parents के इकलोते बच्ची है उनको education ये tuition fees उनके exempt कर दी गई है उनकी कोई fees नहीं लगती next है only boys from class ninth onwards are charged tuition fees तो ninth class से उपर की और जो की सिर्फ boys की ही fees जो है KV's में लगती है बाकी की tuition fees जो है नहीं लगती next है the motto of KV's is motto होता है हर institution का motto होता है जिसके उपर वो काम करता है तो KV's का motto है ज्यानार्थ प्रवेश सेवार्थ प्रस्थान enter for knowledge and leave for service ज्यानार्थ प्रवेश का मतलब है ज्यान के लिए आएं enter for knowledge and सेवार्थ प्रस्थान सेवा के लिए प्रस्थान करें leave for service ये है केवी का मोटो नेक्स्ट है केवीएस प्रेयर केवीएस की प्रेयर है दया कर दान विद्या का हमें परमात्मा देना दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना ये केवीएस की प्रेयर है आगे चलते हैं केवीएस सॉंग भी है अभी कुछ टाइम पहले ही इसको change किया गया है, करीब एक दो महीने पहले ही change हुआ है, उससे पहले different था, अब new KVS का song आया है, यह है, मेरा केंद्रिय विद्याले, तुम्हारा केंद्रिय विद्याले, मानवता निर्मान करे, हमारा केंद्रिय विद्याले, तो KVS ने अपन governance platform है, मतब यह KVS ने पूरी country में, KVS ने यह शाला दर्पन प्रोग्राम जो है, open किया, initiate किया, इसका aim है कि जो quality of learning है, उसको improve किया जाए, जो administration है, उसकी efficiency increase की जाए, तो यह basically शाला दर्पन प्रोग्राम इसी चीज़ के लिए रखा गया है, कि जो learning है बच्चों की, उसमे कुछ न कुछ improvement लाई जाए, कुछ न कुछ जो है KVS नई नई चीज़े करते ही रहता है, यह भी उनी में से एक है, next देखते हैं, भाशा संगम, भाशा संगम नाम से ही जैसे थोड़ा सा अंदाजा लग रहा है कि भाशा संगम, बहुत सारी भाशाओं का संगम, तो यह ए अंदार भाशा संगम एक KV ने जो है चलाया है, जिसमें इन्होंने objective रखे थे कि जो इंडियन constitution में schedule number 8 में 12 languages दे रखे, 22 इंडियन languages दो दी हुई है, 22 जो है इंडियन languages schedule number 8 में जो given है, उनको बच्चों को सिखाया जाए, कम सकम इतना कि थोड़ा सा familiar वो उनके साथ हो तो highlight जही थे कि 22 जो languages हैं उनके लिए एक एक दिन assign किया गया था, one day is assigned to each language और कम से कम 5 sentence उस language के उन बच्चों को सिखाये गए, minimum 5 sentence जिससे वो थोड़ा सा familiar हो जाए, उनको अच्छा लगे कि हां मतलब कितनी diversity है इंडिया में, कितनी सारी language है, multilingualism जो कि हमारा NCF भी बात करत कि हम उसको as a, जो है, demerit ना देखके, उसको हम as a resource लें, तो यहीं पर, जो है, KV का बहुत अच्छा initiative था, तो national integration को भी show करता है, और respect और जो है, promote करता है national integration को, तो यह था भाशा संगम, next देखते हैं, back to basic, तो इनकी जो tagline थी, वो यह थी, don't limit a child in your own learning, for he has born in a different time, तो हमें बच्चे को limit नहीं करना है, उसकी जो innate talent है, उसका personality है, जो भी उसकी learning की qualities है, उसको हमें limit नहीं करना है, उसको हमें enhance करना है, उसकी help करना है बच्चे की, कि वो उन चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे से develop करे, हमारी theories भी यह करती हैं, कि हमें बच्चे को help करना ह है facilitate करना है हमें कि उनकी जो अपनी thinking है और उसको ज्यादा broad कर सकें तो यही initiative है लिया था के भी ने an initiative to ensure attainment of exempted learning outcomes mentioned in the NCRT document in class 1-8 in all subjects ठीक है तो main purpose जो था इनका back to basic basic से यहां मतलब है कि कम से कम हर चीज के बच्चेओं के basics clear होने चाहिए बतब basics की basic numeracy जो है reading competencies है उनकी language की भी बात हो गई यहां पर maths की भी बात हो रही है तो reading कम से कम हर बच्चे को आनी चाहिए अच्छे से और numeracy की उनको basic knowledge होनी चाहिए और बात की थी एक और इनोने की mandate of the RTE act and fill the gaps of learning ensuring class या age appropriate तो RTE भी यही बात करता है कि बच्चे को उसकी age appropriate class में डालना चाहिए ठीक है तो जिससे उसकी learning capacity जो है और भी अच्छी हो जाएगी improve हो जाएगी और दूसरा RTE act की जो बाते हैं उनको भी वो जो है Thanks for watching if you like the video do share with your friend subscribe and drop your valuable comments wanna comment section thank you so much